सल्मान खान की फिल्म भारत में वरुम बनेंगे ये वाले अमबानी साल 2018 में तीनों खान सितारों सल्मान, शारुक और आमेरको बॉक्स आफिस पर कामियाभी नहीं मिली अब हिंदी फिल्म इंडिस्ट्री की निकाहे अभी से सल्मान खान की इस साल रिलीज होने जा रही फिल्म भारत पर टिक गई है फिल्म की कहानी क्या है? इसके बारे में भी धीरे धीरे ही सही पर जानकारियां बाहर आने लगी है सबसे चौकाने वाली जानकारी इस फिल्म को लेकर सामने आई है वरुन दवन को लेकर वरुन दवन को हिंदी सिनिमा में सल्मान खान का उत्तरादिकारी समझा जाता रहा है वरुन ने सलमान की फिल्म जुड़वा के रीमेक जुड़वादों में काम करके काम्याबी पाई तो इस बात ने और मजबूती हासिल की वरुन दवन इन दिनों अपनी फिल्म में BCD टीन की शूटिंग को लेकर बिजी हैं लेकिन इससे पहले वेग फिल्म भारत में अपना काम पूरा कर चुके हैं फिल्म भारत की युनिट के एक सदस्य के मताबिक वरुन दवन ने सलमान खान की फिल्म भारत में एक बहुत ही दिल्चस्प मिहमान भूमिका कर रहे हैं ये भूमिका है देश के सबसे रईस मुकेश अमबानी के पिता दीरू भाई अमबानी की। भारत एक पीरियड फिल्म है और इसमें वरोन दवन के इस किरदार को लेकर इंडिस्ट्री में अभी से चर्चाय शुरू हो चुकी है। अमर उजाला को अपने सूत्रों से ये भी पता चला है कि फिल्म भारत में कैटरीना कैप का किरदार उनके अब तक के सारे किरदारों से अलग है और वेक फिल्म में सलमान खान की बॉस का रोल कर रही है।